नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। Welcome you all in Defence Officers Academy's YouTube channel. आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाला है सभी RIMC के एस्पिरेंट्स के लिए। आज का वीडियो है RIMC के रूल्स एंड रेगुलेशंस के ऊपर। वैसे तो ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो आप RIMC ज्वाइन करेंगे तो आपको दिए जाएंगे, लेकिन मैं चाहता हूं कि अभी से इन रूल्स एंड रेगुलेशंस को डिस्कस करूं, इन dos and don'ts को डिस्कस करूं, ताकि आप अपनी लाइफ में इन हैबिट्स को अभी से इनकलकेट करें। तो आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है Suraj Arya and I am the academic head of Defence Officers Academy. Let's get started. तो देखिए, dos and don'ts के कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं सभी आपके सामने डिस्कस करूंगा। Let's come to the first point which is again very important in life also. ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। तो पहला पॉइंट है RIMC ज्वाइन करते वक्त आपको ध्यान रखना है that you have to be punctual for all school activities like classes, games, parades etcetera. ठीक है, तो देखिए यहाँ से हमें ये सीखने को मिलता है, वैसे तो RIMC के अंदर जो भी स्कूल एक्टिविटीज़ होंगी वहाँ पर आपको आपका पंचुअल होना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो गेम्स हों, चाहे वो परेड्स हों या कुछ और भी एकेडमिक एक्टिविटीज़ हो सकती है, क्लास में जाना हो। मैं चाहता हूँ कि आपके अंदर ये पंचुअलिटी अभी से डेवलप हो जानी चाहिए। आप स्कूल जाते हैं, आपको किसी भी काम को करते करते हैं, you should be on time. ठीक है, तो ध्यान रखना कि ये सारी जो रूल्स एंड रेगुलेशंस जो RIMC आपसे डिमांड करता है, आप इन्हीं को ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ बोल सकते हैं। तो पंचुअल होना एक बहुत अच्छी क्वालिटी है, पंचुअल होना आप अभी से सीख सकते हैं। ओके, तो this is the first point. Second point है be smartly and neatly dressed at all times for all. मैं हमेशा बच्चों से कहता हूं बेटा you should look smart, साफ कपड़े पहनने हैं, daily you have to take bath. ठीक है, मैं हमेशा बच्चों को ये सारी चीज़ें बताता हूँ। तो वही चीज़ यहाँ पर दी गई है that you have to be smartly and neatly dressed at all times for all school activities in the prescribed dress. ठीक है, तो RIMC की तो अपने स्पेसिफिक अलग अलग ड्रेस हैं, तो उन ड्रेस को जो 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 दिन उन ड्रेस को असाइंड है उन ड्रेस को बच्चे पहनते हैं, तो वो चीज़ उनको एकदम स्मार्टली और नीटली ड्रेस्ड रहना है। और ये मैं आपसे भी कहूँगा अभी से, ठीक है, आपके पास हैंकरचीफ होना चाहिए, आपके शर्ट के कॉलर क्लीन होने चाहिए, आप क्लीन कपड़े पहने। अभी वो सारे पॉइंट्स आगे आएंगे, उसके बारे में डिस्कस करेंगे हम लोग। नेल्स प्रॉपरली बच्चों के कट होने चाहिए, प्रॉपर हेयर कट होना बहुत ज़रूरी है। वो सारे पॉइंट्स हैं ऑफिसर्स के, ऑफिसर्स लाइक क्वालिटीज़ के। ओके, चलिए थर्ड पॉइंट की तरफ आते हैं। The third point says that follow the school routine as promulgated. तो जिस तरीके से स्कूल का रूटीन है उसको आपको फॉलो करना है। अगर स्कूल के रूटीन में आपको सुबह पाँच बजे उठना है तो उठना है। स्कूल के रूटीन में अगर एक टाइम बनाया है आपके प्रेप टाइम का जिसमें आप सेल्फ प्रिपरेशन करेंगे तो आपको वो करना है। जिस रूटीन में आपको स्पोर्ट्स खेलना है तो वो खेलना है। तो जो जो रूटीन आपको दिया जाएगा उसको आपने प्रॉपरली फॉलो करना है। This is the third point. Okay, लाइफ में ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। The fourth point says that you have to keep all the personal possessions neat and tidy at all times. तो जो भी आपके पर्सनल पोजीशंस हैं, आपका हैंकरचीफ हो गया, आपके कपड़े हो गए, ठीक है, आपका, आपके अंडरगारमेंट्स हो गए, उन सभी को आपने नीट एंड टाइडी रखना है ऑल द टाइम्स, ठीक है। याद रखना ये सारी ऑफिसर्स लाइक क्वालिटीज़ हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, ओके। तो fourth point is also important कि आपको अपने सारे पर्सनल पोजीशंस को नीट एंड टाइडी रखना है at all the times, okay. कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है, कभी भी सिचुएशन आ सकती है कि आपको कहीं पर uh, तैयार होके जाना पड़ सकता है, तो आपके पास सारे पर्सनल पोजीशंस आपके साफ सुथरे होने चाहिए। The fifth point says that be courteous to seniors and superiors at the college. This is very important. कहीं ना कहीं सीनियर जूनियर का जो कल्चर है वो आपको RIMC में भी सिखाया जाता है। So you have to be courteous to seniors, okay. Seniors के प्रति आपके लिए एक, एक, एक अच्छी फीलिंग होनी चाहिए, एक सेंस ऑफ रिस्पेक्ट सीनियर्स के लिए होना चाहिए, तो वो सारी चीज़ें आप वहाँ से सीखोगे, ठीक है। और जो भी आपके सुपीरियर्स हैं, आपके टीचर्स हैं या आपके सीनियर्स हैं, उनके प्रति आपको कर्चियस होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। This is a very important point for an officer. आपने देखा होगा कि आर्म्ड फोर्सेस के अंदर जूनियर और सीनियर का कल्चर कितना इंपॉर्टेंट है, और सीनियर जो जो कमांड अपने जूनियर्स को देते हैं वो आंख बंद करके उस उन सारे इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हैं, ओके। आंख बंद करके कह, कहते हैं, कहने का मतलब है कि विदाउट एनी डाउट, ठीक है, बिना डाउट लिए वो they just follow the instructions of their senior officers, okay. तो ये, ये सारी क्वालिटीज़ आपको अभी से RIMC से सिखाई जाती है, तो ये आप अभी से अपने लाइफ में इनकलकेट कर सकते हैं। ये मैं सारे पॉइंट्स इसलिए आपसे कह रहा हूँ because later stage में आप चाहे RIMC जाएँ ना जाएँ, कोई नॉन RIMC बैकग्राउंड का बच्चा है जिसने नॉर्मल स्कूलिंग करी है, अगर वो later on NDA exam qualify करता है, फिर उसके बाद एसएसबी के लिए जब वो जाएगा, तो ये सारे पॉइंट्स अगर आपके अंदर हों, ये हैबिट्स हों, तो ये सारी ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ है, कहीं ना कहीं इन सभी को आइडेंटिफाई कर लिया जाएगा एसएसबी में, और कहीं ना कहीं आपके चांसेस ऑफ सिलेक्शन बढ़ जाएंगे, ठीक है। So the next point says, point number six की तरफ आते हैं, maintain high standards of honesty and integrity. This is very important. झूठ नहीं बोलना, गलती हो जाए, ठीक है, आपके अंदर वो इंटीग्रिटी होनी चाहिए, वो लॉयल्टी होनी चाहिए आपके अंदर, ठीक है, वो ऑनेस्टी होनी चाहिए। मैं हमेशा से बच्चों से बोलता हूँ, ठीक है, छोटे छोटे बच्चे हैं, झूठ बोलना सीख जाते हैं, एक गलती को छुपाने के लिए कभी डर की वजह से पेरेंट्स से झूठ बोलते हैं, टीचर से झूठ बोलते हैं। देखिए आपके अंदर ना वो हैबिट इनकलकेट हो जाती है फिर झूठ बोलने की, जो बिल्कुल भी you can say कि it is not accepted in armed forces. तो basically you should have the high standards of honesty and integrity. याद रखना कि आपके अंदर ऑनेस्टी होनी चाहिए, सच बोलने का जज्बा, हिम्मत आपके अंदर होनी चाहिए, ठीक है, और इंटीग्रिटी आपके अंदर होनी चाहिए, ठीक है। This all points are very important. Using of unfair means and other acts involving moral turpitude are dealt with severely, ठीक है। तो ध्यान देना कि कुछ ऐसे अनफेयर मीन्स या ऐसे एक्ट्स मत कर लेना जिसमें कहीं ना कहीं मॉरल वैल्यूज़ के ऊपर या एथिकल वैल्यूज़ के ऊपर आँच आए, और अगर ऐसा कुछ करोगे आप तो उसको फिर सीवियरली डील किया जाएगा, ठीक है। ये RIMC कहता है। तो RIMC में कुछ ऐसे एक्ट नहीं करने जो कहीं ना कहीं आपके कैरेक्टर के ऊपर उंगली उठाएं, ठीक है। तो वो पॉइंट नंबर सिक्स है, ध्यान रखना। तो आपको देखिए, आपके अंदर मॉरल वैल्यूज़ होनी चाहिए, आपको मालूम होना चाहिए क्या सही है क्या गलत है। आपने किसी के साथ लड़ाई झगड़ा कर लिया, किसी अपने कलीग के साथ, अपने फ्रेंड के साथ, अपने बैचमेट के साथ, ठीक है, तो वो सारी मॉरली गलत चीज़ें हैं या अनएथिकल चीज़ें हैं, लड़ाई करना एंड ऑल, ठीक है। तो वो आपको खुद समझना पड़ेगा कि मेरे लिए मॉरली क्या सही है क्या गलत है, ठीक है। वो मॉरल वैल्यूज़ होने चाहिए बच्चे के अंदर, ठीक है। चलिए, these are all officers like qualities. Point number seven बड़ा इंपॉर्टेंट लगा है मुझे, उसके कुछ पॉइंट्स भी यहाँ पर है, सभी बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। Ensure personal hygiene for good health as given below. Personal hygiene बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो मुझे लगता है कि एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी है एक ऑफिसर की। Brushing teeth twice a day is very important. You will not believe, हमारे पास अकेडमी में इतने स्टूडेंट्स आते हैं। मैं अभी तीन चार दिन से I was busy taking my few students to dentist. कहीं बच्चों के दांतों में कैविटी है, कहीं कैविटी uh, रूट्स तक पहुंच गई है, कहीं बच्चों का रूट कैनाल हम लोग करवा रहे हैं, क्योंकि बच्चे परेशान हैं दर्द की वजह से, पेन होता है ना काफ़ी उसमें। तो क्योंकि ये एक्टिविटी बच्चे करते नहीं ना, वो अपने हाइजीन का ख्याल नहीं रखते। Brushing teeth twice a day is mandatory, it's very important. आप मॉर्निंग में ब्रश करते हो, रात में खाना खाने के बाद भी ब्रश करना है, ठीक है, कुल्ला करना है ताकि कोई फूड पार्टिकल्स आपके दांतों में ना रह जाए। और ब्रशिंग करोगे तो it will, ये सबसे बेस्ट रहेगा बच्चों के लिए, ठीक है। So this A point is very important, brushing teeth twice a day. दूसरा क्या है, clipping of nails once a week, ठीक है। तो नेल्स को क्लिप करना है वंस अ वीक, याद याद रखना। नेल्स मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि नेल्स आपके प्रॉपरली क्लिप्ड होने चाहिए। सी पॉइंट है बादिंग डेली। अब बच्चे बोलेंगे सर विंटर्स में इतना ठंड है कैसे नहाएंगे? बेटा नहाने से आप याद रखना आपकी आपकी इम्यूनिटी और बढ़ेगी, नहाने से आपके अंदर और उत्साह और कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। और नहाने से आप स्मार्ट भी लगोगे, एकदम फ्रेश लगोगे। तो नहाना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। और रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। देखिए यहाँ पर बादिंग डेली लिखा है, मॉर्निंग एंड इवनिंग। अब आप बोलोगे सर मॉर्निंग ही नहाना मुश्किल हो जाता है। देखिए अगर आप वर्कआउट कर रहे हैं ना, आप क्योंकि RIMC के अंदर मॉर्निंग में परेड करी जाती है, मॉर्निंग में बहुत सारी एक्सरसाइजेज होती है, रनिंग होती है, तो बच्चों को काफ़ी स्वेटिंग हो जाती है, तो इसलिए मॉर्निंग नहाना ज़रूरी है। फिर इवनिंग के टाइम में बच्चे फिर से स्पोर्ट्स एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो फिर से उनको पसीना होता है, तो फिर से नहाना ज़रूरी है। तो RIMC में दो बार नहाते हैं वो एक दिन में, ठीक है, चाहे विंटर्स हो समर्स हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप लोग फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं, वैसे तो होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये bathing daily morning and evening का मतलब ही एक ये है कि आप अगर फिजिकल एक्टिविटी करते हो, आपको स्वेटिंग होती है, तो नहाना बहुत ज़रूरी है, morning and evening two times, okay. तो अगर आप मॉर्निंग उठ के रनिंग कर रहे हो, फिर इवनिंग में जाकर बैडमिंटन खेल रहे हो, so it's very important for you to take bath, okay. और वैसे भी वो पहले पसीने से नहाते हैं मॉर्निंग में और फिर नहाते हैं, और इवनिंग में भी स्पोर्ट्स खेलते हैं तो पसीने से नहाते हैं, तो पसीने से नहाना भी वेरी इंपॉर्टेंट है for our health, okay. Next point क्या है, D point is that regular change of undergarments and socks. क्योंकि डेफिनेटली जब वो एक्सरसाइज कर रहे हैं, स्वेटिंग हो रही है, तो अंडर गारमेंट्स को भी धोना बहुत ज़रूरी है ताकि कोई इन्फेक्शन ना हो बच्चों को। इसलिए regular change of under garments बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ रेगुलर वॉशिंग भी अंडर गारमेंट्स की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सॉक्स की खासकर, ठीक है। बच्चों के सॉक्स से स्मेल नहीं आनी चाहिए। मैंने देखा हुआ मोस्ट ऑफ the time बच्चे अवॉइड करते हैं अंडर गारमेंट्स को, क्योंकि छोटे बच्चे अंडर गारमेंट्स और सॉक्स को नहीं वॉश करते हैं, which is very mandatory, very important, okay. तो ये सारी हैबिट्स आप और, और अगर आप लोग अभी घर पे हैं तो याद रखना कि अपने अंडर गारमेंट्स, अपने सॉक्स आप खुद धोएं, ठीक है। Do not rely on your parents, mummy पे रिलाई होने की ज़रूरत नहीं है, या बाहर आप, मैं नहीं चाहता कि आप किसी धोबी को, ठीक है, आप ये सारे या किसी लॉन्ड्री वालों को आप अपने अंडर गारमेंट्स भी, आपको अपने हैंकरचीफ, अपने सॉक्स और अपने अंडर गारमेंट्स खुद धोने हैं, ठीक है। This is very important. ये सारी मैं बता रहा हूँ ऑफिसर्स लाइक क्वालिटीज़ हैं, छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, अगर इनको लाइफ में इनकलकेट करोगे ना तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपके अंदर वो सारी ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ इनकलकेट और डेवलप हो जाएंगी। एफ पॉइंट आपसे कहा जा रहा है that keeping the feet dry by powdering, ठीक है। अब क्या होता है, क्योंकि RIMC में एस्पिरेंट्स काफ़ी खेलते हैं तो पसीना काफ़ी स्वेटिंग उनको हो जाती है और डेफिनेटली जैसे कि मैंने आपसे कहा कि बच्चे शूज़ पहनते हैं, सॉक्स में स्वेटिंग हो जाती है, तो सॉक्स को धोना है तो साथ साथ में पैरों को भी धोना बहुत ज़रूरी है और उनको ड्राई रखना भी ज़रूरी है। तो पाउडर के हेल्प से उनको ड्राई किया जाता है ताकि कोई इन्फेक्शन ना हो, ताकि कोई फंगस इन्फेक्शन ना हो, ठीक है। ऐसे ऐसी चीज़ें देखी जाती है बच्चों में ना, पैरों में खासकर, क्योंकि पैरों में मॉइस्चर बहुत रहता है। अगर आप दिन भर शूज़ पहनते हो और आपके पैर अगर ड्राई नहीं है, मॉइस्चर अगर है, तो उसमें फंगस इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। बहुत सारी ऐसी डिजीजेज हैं लाइक एथलीट्स फुट, बहुत प्रॉब्लम होती है उस केस में बच्चों को, ठीक है। तो ध्यान रखना कि you have to keep the feet dry and clean by powdering, ठीक है। तो आप पाउडर का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अगर किसी के पैर में अब, और कभी कभी बच्चों को अननेसेसरी ज़्यादा स्वेटिंग भी होती है पैरों में खासकर, ओके, तो इसलिए आप पाउडरिंग करेंगे और उससे पैर आपके ड्राई भी रहेंगे और उसमें उससे स्मेल भी नहीं आएगी। ओके, आगे बढ़ते हैं। एट्थ पॉइंट कह रहा है कि not to leave the school premises without proper permission, ठीक है। तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। देखिए आप घर में भी इन चीज़ों को फॉलो कर सकते हो, कहीं जा रहे हो तो प्रॉपर आपने परमिशन लेनी है पेरेंट्स से या उनको बताना है कि आप कहाँ जा रहे हैं। इन the same way जब आप अकेडमी ज्वाइन करते हैं तो बिना प्रॉपर परमिशन के आप उस अकेडमी के प्रीमाइसेस से कहीं बाहर नहीं जा सकते। कुछ एरियाज आपके लिए आउट ऑफ बाउंड रहते हैं जहाँ पर आप even in the academy itself, आप RIMC में हमारे पास बच्चे आते हैं, वो बताते हैं कि सर कुछ एरियाज ऐसे हैं RIMC के अंदर जो आज तक हमने विजिट नहीं किए, ठीक है। तो कुछ एरियाज उनके लिए आउट ऑफ बाउंड है तो वहाँ जाना ही नहीं है। बेसिकली इसका मतलब क्या है कि रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना है। अगर आपको इंस्ट्रक्शंस मिला है कि आपको वहाँ नहीं जाना तो नहीं जाना, ठीक है। अगर आपको वहाँ जाना है तो first you have to seek permission, okay. Eighth point is again important. फिर फिर इसी में एक्सटेंशन में कहा गया है not to indulge in any prohibited practices, ऐसी प्रैक्टिसेस जिसको रोका गया हो, मना किया गया हो आपके लिए, जैसे स्मोकिंग हो गई, ड्रिंकिंग है, या कोई भी सब्सटेंस अब्यूज है, या ये आपके पास मिलने भी नहीं चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपके पास सिगरेट मिल रही है, अब आप बोल रहे हो सर मैं पीता नहीं हूँ बट आपके पास है, तो अगर ऐसा कुछ होगा ना तो आपके खिलाफ कुछ भी कार्रवाई हो सकती है, आपको RIMC से निकाला भी जा सकता है। तो ये चीज़ें ना आपने अपनी पर्सनल लाइफ में भी देखनी है। अभी अभी आपकी एज ही ऐसी है कि बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस आपको देखने को मिलता है, ओके, और बहुत सारे ऐसे फ्रेंड्स सर्कल में आपको ऐसे अपने सर्कल में ऐसे लोग देखने को मिल जाएंगे जो कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होंगे, इंडल्ज होंगे ऐसी एक्टिविटी में। तो प्लीज़ उनका साथ मत मत दीजिएगा उनको। आप अगर वो आपका कहना नहीं मान रहे, if they are your real friends, तो उनको बताइए कि सारी चीज़ें गलत हैं। अगर वो आपका कहना नहीं मान रहे तो then you have to leave them, क्योंकि आपने कहीं ना कहीं अपने करियर के बारे में या अपने क्वालिटीज़ के बारे में फोकस करना है, क्योंकि आपको later on armed forces join करना है और ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपको डिस्ट्रैक्ट करेंगी, आपकी हेल्थ भी ख़राब करेंगे और आपको आपके एम से बहुत दूर कर देंगी, ठीक है। तो please do not indulge yourself in such activities. और कहीं ना कहीं ये तो साफ साफ लिखा है कि RIMC के अंदर तो ये चीज़ें हो भी नहीं सकती, ठीक है। अगर ऐसा कुछ हो गया तो कुछ ना कुछ उसके खिलाफ कुछ ना कुछ एक्शन लिया जाएगा। Not keep cash और ज्वेलरी, कैश और ज्वेलरी RIMC में आप नहीं रख सकते। तो बच्चे अगर कैरी भी करते हैं, कोई उनके पास चेन हो, गोल्ड की चेन हो या कैश हो, तो वो कैरी करना अलाउड नहीं है। वहाँ पर पॉकेट मनी दी जाती है स्पेसिफिकली, ठीक है। उसके बाद do not keep any of the following expenses item, expensive items, ठीक है। कुछ ऐसे महंगे आइटम्स नहीं रखने हैं आपको अपने पास, जैसे इलेक्ट्रॉनिक एंड इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेज नहीं होने चाहिए आपके पास। RIMC के अंदर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये ये सिर्फ आपके इन्फॉर्मेशन के लिए है। सेल फोन्स आपके पास नहीं, तो इसका मतलब RIMC के अंदर बच्चों के पास उनके सेल फोन्स नहीं होते, वो सबमिट करते हैं अपने सेल फोन्स। जब आप लोगों को कभी लीव मिलती है तो उस समय आप जब वेकेशंस पड़ते हैं तो उस समय आप अपने फ़ोन्स अपने साथ कैरी करते हैं और उसके लिए भी again you have to seek permission and then फिर आप ट्रैवल करते हो तो एक फ़ोन आपके पास होना चाहिए, तो इसलिए वो फ़ोन आपको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। प्रोवाइड इन द सेंस आपका ही फ़ोन ही आपको दिया जाएगा, लेकिन जब आप RIMC में रहेंगे नो फोन्स नथिंग, ओके। इसलिए RIMC या ऐसे मिलिट्री इंस्टीट्यूशंस बेस्ट है, क्योंकि ये फ़ोन कहीं ना कहीं आपको डिस्ट्रैक्ट करते हैं और कहीं ना कहीं आपको नेचर से कनेक्ट करने से काफ़ी दूर करते हैं। और RIMC में तो सेल फोन्स को यूज़ करना इज़ नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, ठीक है, क्योंकि उनका जो स्केड्यूल है वही इतना बिजी है कि बच्चों को कहाँ मौका मिलेगा। Credit card, debit card, ATM cards ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। वॉचेज एंड क्लॉक्स नहीं चाहिए, बाइनोकुलर्स नहीं चाहिए, ऐसी चीज़ें, ऐसे एक्सपेंसिव आइटम्स आपके पास नहीं होनी चाहिए। और अगर किसी के पास ये सारी चीज़ें मिलती हैं, ओके, ये सारे प्रोहिबिटेड आइटम्स हैं, तो उसके खिलाफ कुछ ना कुछ एक्शन लिया जाएगा, स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। साफ साफ ये नीचे इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, ओके। तो this are the ten points. बढ़ते हैं आगे, कुछ और एडिशनल पॉइंट्स देख लेते हैं आप लोगों के सामने, ठीक है। Eleven point is not to be in possession of any personal weapons, ठीक है। ये भी साफ साफ लिखा गया है। कभी कभी बच्चे अपने साथ नाइफ कैरी कर लेते हैं, ठीक है, एक टैक्टिकल नाइफ्स आते हैं ऐसे अब जो डिफेंस की तरफ से मिलते हैं। मेरे पास भी एक नाइफ है, उसमें मल्टीपल टूल्स हैं, तो ऐसी चीज़ें आप कैरी नहीं कर सकते। I will show you, मैं आपको भी दिखा देता हूँ, ठीक है। I have a knife.
इसमें there are multiple tools. Okay, इसको मैं तो यूज़ करता हूँ as as a tool box, ठीक है। तो जैसे आई हैव दिस नाइफ ना, ये स्विस नाइफ है और ये मुझे एक, एक आर्मी पर्सनल ने दिया था। इट हैज़ नाइफ ऑल्सो, ठीक है, इसमें एक नाइफ भी है, आप देख सकते हैं तो, और इसमें स्क्रू ड्राइवर्स भी हैं। तो ये तो बड़ा अच्छा यूसेज है इसका, लेकिन ऐसी चीज़ें आप कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट्स ऐसे RIMC में कैरी नहीं कर सकते, ठीक है। और वैसे भी पर्सनल लाइफ में भी आपको ऐसी चीज़ें कैरी नहीं करनी चाहिए। Guns, firearms, ammunition, air gun, knives and all such things are not allowed. ऐसी चीज़ें आपके पास नहीं होनी चाहिए RIMC में और, और रियल लाइफ में भी नहीं होनी चाहिए। Do not wear photochromatic lenses if accustomed to wearing corrective vision spectacles. अगर आपके चश्मे हैं लगे हुए तो याद रखना वो उसका जो ग्लास है वो फोटोक्रोमेटिक लेंसेज नहीं होने चाहिए, ठीक है। फोटोक्रोमेटिक का मतलब है आप देखते हो ना धूप में वो अलग ही शेड्स दिखते हैं आपको, वैसे नहीं होने चाहिए, याद रखना। This twelve point is again very important. अगर आपके फोटोक्रोमेटिक लेंसेज है तो उनको चेंज करवा लीजिएगा। Thirteen point says that do not give your son a quilt. अपने बच्चे को रजाई देने की ज़रूरत नहीं है, ये RIMC का इंस्ट्रक्शन है, क्योंकि इट इज़ नॉट रिक्वायर्ड, क्योंकि सारा जो, uh, जो, जो, जो एडिक्वेट प्रोविजन है वो आपको एकेडमी देगी, ठीक है। और डेफिनेटली ठंडा वेदर तो रहता ही है RIMC में, लेकिन तो सारे जो, जो, जो कॉलेज है आपका RIMC वो सारे एडिक्वेट प्रोविजंस करेगा आपके लिए विंटर्स के लिए, ठीक है। आपको रजाई, क्विल्ट सब आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो आपको एडिशनल कैरी नहीं करना, बट पेरेंट्स को नहीं देना, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है RIMC से रिलेटेड। पर्सनल लाइफ से तो ऐसा सच कोई रिलेटेड नहीं है, लेकिन बच्चों को ये सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, इसलिए सारी चीज़ें मैंने आपसे डिस्कस करी। Okay, so we have seen all the points, all the important dos and don'ts. I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। प्लीज़ इन सारे पॉइंट्स को देख लीजिएगा अच्छे से, अपनी लाइफ में फॉलो करने की कोशिश कीजिएगा ताकि आप एक बेटर ह्यूमन बीइंग बन सके। RIMC में सिलेक्शन हो ना हो, लेकिन लेटर स्टेज अगर आपको आर्म्ड फोर्सेज ज्वाइन करना है तो एनडीए तो देना ही है और उसके बाद एसएसबी देनी है। इंटरव्यूज में सारे पॉइंट्स काम आएंगे। So try to inculcate all this habits, ठीक है, और ये सारी आपकी क्वालिटीज़ बन जाएंगी फिर at the end of the day, ठीक है। So at the end all the best कहूँगा सब, सभी स्टूडेंट से। कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत परेशानी, please free call to in this given numbers, ठीक है। ये हमारा टेलीग्राम का लिंक है at the rate D O A D D N, you get all the important updates, इसके से ज़रूर ज्वाइन कर लेना। फेसबुक इंस्टाग्राम में हमें ज़रूर फॉलो कीजिएगा। Defence Officers Academy की वेबसाइट ज़रूर विजिट कीजिएगा, you will get all the important updates plus some important P D Fs and important blogs जो आपकी नॉलेज अबाउट आर्म्ड फोर्सेस को और बढ़ा देगा। Okay, so that's all for today, bye bye, see you soon, जय हिंद।